अंटी जी आपका नाम मेरा नाम रुकमनी है अंजी आप कहां के रहने वाले हो तो आप थोड़ा सा बताएंगे कि आपके जीवन में क्या क्या स्मस्य थी क्या परिशानिया थी मैं दो जारी किस्त में बहुत बिमार थी और मुझे अपने जीने की उमीद बिल्कुल भी नहीं थी यूंकि मुझे हर रोज रात को आठ पजे जाना पड़ता था मेरा ब्लेड प्रेशर तोड हैसों से भी उपर चला जाता था और मैं अनकॉंसेस हो जाते थी और तीन भीने तक मैं वहीं जाती रही फिर मुझे प्रभू के दास के द्वारा यहां लाया गया कि आप चलो आण्टी जी आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगी आप एक बार मेरे साथ चलो तो मैं उन्होंने मेरे को घर से लाया और मैं यहां आई जब मैं दस पंद्रा दिन के बाद खुद को ठीक महसूस करने लगी और आज एक साल हो गया मेरा ब्लड प्रेशर जो है वो कंटिन्यू नर्मल है और मैं आप सब लोगों के बीच में आज आपके दर्शन कर रही हूं मुझे कोई उमीद नहीं थी कि मैं बचपाऊंगी जोर से परमेशर की महिमा करेंगे सबसे पहले देते हैं तो ये खुद ही इतने बीमारी में इतने परिसानी में पड़ी हुई थी कि अपना इलाज नहीं कर सकते थे हमारे चर्च के इतने नजदीक होने के बावजूद भी इनको नहीं पता था लेकिन जब हमारे पास्टर जीन इनको बताया कि सिस्टर आप आईये इन्ह आप अज तक नॉर्मल लिए और आप बिलकुल ठीक हैं हैं जी मैं बिलकुल ठीक हूं है हंजी और और कुछ परिसानी थी आपके जीवन में क्या मेरे परिवार में बहुत सारी परिसानिया थी जो प्रभू इसू के द्वारा सब अपने आप जो है वो सॉल्व होती जा रही है मैं प्रभू का बहुत सुक्र गुजार करती हूं कि प्रभू ने मेरे को बहुत अच्छे धंस परिवार में सब के साथ निष्चे हो करके मेरे को जीवन दिया हुए हैं और आज मेरा परिवार बहुत खुश है आंटी जी आपके जो परिसानिया कैसे ठीक हुई आपको किस ने ठीक किया प्रभू इश्चे ने मेरे परिवार को ठीक किया और पास्टर जी की प्राथना के दर अच्छे और आप इस वास में लगातार बने रहे हैं मैं जिन्द की भर जब तक मैं जीवी तको मैं झाल